उत्तर प्रदेश के बांदा क्रिशी विष्ट विदाले परिसर में किसान मेले का आयोजन खिया गया है। इस मेले में किसान आत्म निर्भर और उनके आये दोगुनी हो सके, इसके लिए सैकडों की संख्या में स्टॉल लगाकर विशेश जनकारिया दी जारी है। क्रिशी विभाग, पसुपालन विभाग, खादे विभाग, सहित कई विभाग मिलकर प्रगेती सेल किसानों के माध्यम से अस्थानिय किसानों को जनकारी दे रहे हैं। इसी क्रम में किसान मेले में एक भैसा लाया गया है, जिसके कीमत 25 लाग रुपे से ज़्यादा बताई जा रही है। तब तक इसने पूरा दूद पिया। किसान ने भैस का दूद किसी अन्य जगह इस्तिमाल नहीं किया। बगीरा अकेले दोनों टाइम का करीब 15 लिटर दूद पीता था। इस ब्रीट का भैस इसलिए मसूर है कि इसका बेरिय बहुत कीमती है। लोग इससे क्रॉस के लिए अच्छी कीमत देते हैं। इससे पैदा भैस आठ से 12 लिटर का दूद एक समय में देती है। और लंबे समय तक दूद देती है। जिसे किसानों का बैपार बढ़ता है और आय भी बढ़ जाती है। इस ब्रीट का बच्चा दो साल में जमान हो जाता है इसकी सेवा करने से इसकी कीमत बढ़ती है। आशिया ना तो कीजिये हमारे नंबरों पर संपर।